एक विषय ऐसी चर्चा आई कि GST में बार बार बदलाव आया, इसको अच्छा माने या बुरा माने, मैं हैरान हूं। भारत के फेडरल स्ट्रक्चर का एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है GST की रचना। अब राज्यों का भावनाओं को उसमें प्रगटीकरण होता है। कांग्रेस शासित राज्यों की तरफ से भी वहां विषय आते हैं। क्या हम ये कह करके बंद कर दें कि नहीं नहीं, हमने जो किया वो फाइनल, सारी बुद्धि भगवान ने हमको ही दी है, अब कोई कुछ सुधार नहीं होगा, जो है चलो, ऐसा करेंगे क्या? ऐसा हमारा विचार नहीं है। हमारा मत है कि समयानुकूल परिवर्तन जहां आवश्यक है करना चाहिए। इतना बड़ा देश है, इतने बड़े विषय हैं। जब राज्यों के बजट आते हैं तो सेल टैक्स में आपने देखा होगा कि बजट पूरा होता होते सेल टैक्स हो या अन्य कोई टैक्सीज हो, कई चर्चाएं आती हैं और बाद में आखिर में बदलाव भी करने पड़ते हैं राज्यों को। अब वो विषय राज्यों से हट करके एक हो गया है तो जरा ज्यादा लगता है। लेकिन मैं समझता हूं कि यहां कहा गया कि GST बहुत सरल होना चाहिए था, टिकना होना चाहिए था, फलाना होना चाहिए था। मैं जरा पूछना चाहता हूं, अगर इतना ही ज्ञान आपके पास था, इतना ही सरल बनाने का क्लियर विजन था, तो इसको लटकाए क्यों रखा था भाई? हाँ, ये भ्रम मत फैलाइए। मैं बताता हूं, मैं आज सुनाता हूं, आज आपको सुनना चाहिए। प्रणब दा जब वित्त मंत्री थे तब गुजरात आए थे, हमारी विस्तार से चर्चा हुई। मैंने उनसे पूछा कि दादा ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन व्यवस्था है, इसके विषय में क्या हुआ है, उसके बिना तो चल ही नहीं सकता है। तो दादा ने कहा ठहरो भाई तुम्हारा सवाल। तो उन्होंने अपने सचिव को बुलाया और उन्होंने कहा भाई देखो ये modi जी क्या कर रहे हैं। तो मैंने कहा भाई देखिए ये तो टेक्नोलॉजी ड्रिवन व्यवस्था है, इसमें टेक्नोलॉजी के बिना आगे बढ़ना नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं, अभी अभी हमने निर्णय किया है और हम किसी कंपनी को हायर करेंगे और करने वाले हैं। मैं उस समय की बात करता हूँ जो मुझे GST के कहने आए थे, तब भी ये व्यवस्था नहीं थी। दूसरी बात, तब मैंने कहा था कि आपको GST सफल करने के लिए जो मैन्युफैक्चरिंग स्टेट है उनकी कठिनाइयों को आपने एड्रेस करना होगा। तमिलनाडु है, कर्नाटक है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, by and large they are manufacturing states. जो उपभोक्ता राज्य है, जो कंज्यूमर स्टेट है, उनके लिए मुश्किल नहीं है।
और मैं आज बड़े गर्व से कहता हूं कि जब अरुण जेटली वित्त मंत्री थे, उन्होंने इन बातों को एड्रेस किया, इसका समाधान किया, उसके बाद GST में पूरा देश साथ चला है। और इसलिए मैंने जब मुख्यमंत्री के नाते जो मुद्दे उठाए थे, वो प्रधानमंत्री के नाते उन मुद्दों को सुलझाया है और सुलझा करके GST का रास्ता प्रशस्त किया है। इतना ही नहीं, अगर हम बदलाव की बात करते हैं तो कभी कहते हैं कि भाई बार बार बदलाव क्यों? मैं समझता हूं कि हमारे महापुरुषों ने इतना बड़ा महान संविधान दिया, उसमें भी उन्होंने सुधार के लिए अवकाश रखा है। हर व्यवस्था में सुधार का हमेशा स्वागत होना चाहिए और हम देश हित में हर नए और अच्छे सुझावों का स्वागत करने वाले विचार को लेकर के चलते हैं।